तो दोस्तों सीधे हम बात करने वाले Bajaj housing finance limited company के बारे में और हम यहाँ पर करेंगे बजाज हाउसिंग फाइनेंस का वीकली एनालिसिस कि नेक्स्ट वीक के लिए कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स है जो हमें बजाज हाउसिंग फाइनेंस के लिए यहाँ पर ध्यान में रखने हैं, उसके अकॉर्डिंगली क्या पॉसिबल लेवल्स एंड यहाँ पर जो है वो हमें प्राइस एक्शन देखने को मिलेगा। अब देखो दोस्तों, बात अगर हम करें बजाज हाउसिंग फाइनेंस की तो ओवरऑल नेगेटिव मार्केट होने के बावजूद बजाज हाउसिंग फाइनेंस ने इस वीक में 130 रुपीज़ के सपोर्ट को बिल्कुल भी ब्रेक नहीं किया, उसके ऊपर ही स्टॉक कंसोलिडेट करता रहा एंड उसके ऊपर की ही क्लोजिंग्स भी यहाँ पर जो है वो हमें देखने को मिली है। दैट मीन्स कि अब यहाँ पर क्या है, नेक्स्ट वीक के लिए डेफिनेटली हमें यहाँ पर जो है वो बजाज हाउसिंग फाइनेंस के अंदर व्यू पॉजिटिव देखने को मिलेगा। बट पॉजिटिव व्यू तब तक वैलिड है जब तक के लिए ये काउंटर 130 रुपीज़ के ऊपर है। अगर 130 रुपीज़ के लेवल्स को ब्रेक करके नीचे निकल गया तो फिर भैया बजाज हाउसिंग फाइनेंस को बचाने वाला कोई नहीं है। ये काउंटर यहाँ से वन वे आपको लोअर साइड पे ड्रैग होता हुआ देखने को मिलेगा। तो इस चीज़ का आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। ऑल टाइम लो एंड ये काउंटर शायद से आपको फिर टू डिजिट्स में भी ट्रेड करता हुआ देखने को मिल जाए। नेक्स्ट वीक में शॉर्ट कवरिंग पॉसिबल है 140 से लेकर 150 रुपीज़ के ब्रेकआउट्स के ऊपर। अगर 140 50 को क्लेम करके स्टॉक ऊपर निकल गया तो अगेन ऑल टाइम हाई तक की रैली पॉसिबल है।